हलो फ्रेंग्स वेलकम टू एबी वीडियो ज़्ट आज हम पांच मिनट में बनने वाली डेजर्ट बनाएंगे हम बनाएंगे वेफर्स को यूज करके यह देखिए यह मेरे पास इंपल वाले वेफर्स हैं पाइनेपल फ्लेवर है तो यह ले लेंगे एक मैंने यहां पर लि हैं और चाहिए होगी हमें आइस्पील जिसमें भी हमने बनाने हैं उसमें हम इस तरह से इनको मैनेज कर लेंगे पहले अब एक लेयर खंब फ्रेंड्स आप इसके उपर कुछ भी लगा सकते हैं इस पे आप कोई भी ग्रश लगा सकते हैं मैंने आपके साथ स्ट्रॉबरी क्रश की रेसिपी शियर की थी वो लगा सकते हैं चॉकलेट बना रही हूँ तो मैं इसमें न्यूट्रिला लगा रही हलका सा पहले मैंने इसके उपर ये चॉकलेट से सिरफ पोल किया और इसके उपर हम लगा लेंगे न्यूट्रेला रख देंगे ब्लेट मैंने शिफ्ट कर लिए हो छोटी थी तो ये रिखेर की तीन पीसिज हम और ले लेंगे उसके उ पर भी हम को भी जिए रिफ या कि यूज कर रहे हैं या कर रहे हैं वह हएलका हलका इस तरह से पोर कर लेंगे फैला आ लें ये इसको अच्छे से एक प्छेट कर लिया मैंने इसके उपर अब हम रखेंगे आइस क्रीम ये देखिए कोई भी फ्लेवर की आप ले सकते हैं मेरे पास ये वनीला आइस क्रीम है तो मैं ये रख दूँगी इस तरह से इसके उपर इस तरह से बीच में से हम इनको यूँ कट कर लेंगे और अपनी मर्जी के हिसाब से जो भी आपको पसंद हो या जो भी आपके पास अवेलेबल हो उस टाइन पे ये देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है ये और ये खाने में यमी भी बहुत ही लगता है बच्चों को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आती है बच्चे खुद भी इसको बना लेते हैं और बड़ों को भी ये बहुत पसंद आती है आइस्पिन का टीस नियोट्रेला उपर से ये हमारे क्रण्च इसका दो मिनट में बनने वाला बड़ी आसाल हमारा डिजर्ट बिल्कुल प्रड़ी है इसको आप अपने लिए बनाएए बच्चों के लिए बनाएए इवन गेस्ट आने पर बनाएंगे उनको भी बहुत ही उपढ़जा लगेगा और फ्रेंड्स कोमेंट्स में भी जरूर बताएए कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी पसंद आने पर प्लीज लाइक शेयर भी कीजिए और मेरी नेक्स्ट इंट्रस्टिंग सी इजी सी न्यू रेसिपी के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ही कीजिए नेक्स्ट नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ मी लेंगे तब तक के लिए टेक क्यार और गुट्बाए